यह साजना के थे आजमनगर परखंड के मुफ्ती मती उर्राह्मान साहब जो मुनासर एहल सुन्नत है और इसलाम के जाने माने चर्चित आदमी है जो जिनकी शक्सियत आज के इसलामी उलूम के दुनिया में हर आदमी पहचानता है देश विदेश हर जेके उनकी चर्चा है उनसे मालूम करते हैं कि मुफ्ती आले मुस्तफा साहब जो हमारे बीच अब नहीं रहे इसकी वज़े से उलूम इसलामिया में क्या फर्क परसबता है अर्से दराज की बात है जब सीमाचल के सबसे बड़े आली में दीन, हज़रत मौलाना, गुलामियासीन साहब, चिबनी बाजार शरीफ, बहायात थे, उनके आखरी दौर में, मैं उनकी खिदमत में जब हाधिर हुआ, तो वो अपनी जगह से उट खड़े हुए, और मैं दस्बोस हुआ, उसके बाद उन्होंने अपनी मसनद की तरफ इशारा किया, और फरमाया कि यहां तश्वीफ रिखिये, मैंने हाथ जोड़ के अर्स किया, कि हदरत, वो आपकी जगह है, मेरी जगह नहीं, मेरी जगह तो यहां आपके कदमों में है, उन्होंने दुबारा फरमाया कि नहीं यहां बैठिये, अब उनका हुक्म था, मैं आया, और बैठिने के खरीब होकर, खड़ा हो गया, और का हदरत, हुक्म की तामील हो गई, अपनी मस्दत पे तश्रीफ फर्मा हूँ मुझे यहां बैटने की अजाज़त दें उन्होंने एक लंबी आहा भरी और फर्माया अब इस फकीर को मरने का गम नहीं रहा मेरे बाद मेरी जगह लेने वाले लोग मौजूद हैं मैं आज जिस आलमे पिरानसाली और गुम अमराज के साथ गुजर रहा हूँ मेरे लिए भी ये मसला था कि मैं किसको छोड़े जाऊँ कुर्बानी के मौके पर मौलाना मुफ्ती आले मुस्तफा साथ गरी भाने पर तख्रीफ लाए उनसे बड़ी देर तक इल्मे बाते होती रहीं कियाम भी उन्होंने वहीं फर्माया रात दूसरे दिन फिर वो किसंगई के लिए रवाना हुए मौलाना मुफ्ती आले मुस्तफा साथ को देखकर मुझे इत्मिनान था कि मेरे बाद मेरी जगह लेने वाले लोग मौजूद है आज वो मुझे छोड़ के चले गए तो ऐसा लगा कि अब कोई मेरी जगह लेने वाला मौजूद नहीं मैं किसे छोड़ के जाऊंगा यानि ये खले आप महसूस कर रहे हैं आप मेरी बात से मेरे जुम्लू से समझे कितना बड़ा खला हो गया है अब्सक्राद मौलाना आले मुस्तफा साथ की अब्तदाई तालीम से लेकर इंतिहा तक तक तकरीबन मेरे पास हुई और फिर वो मुबारक पूर गए वहां से फारिख हुई वहीं से मुफ्ती का कोर्स किया और मुझसे बराबर राप्ता रखे रहा मेरे जितने शागिर्द आज हैं उन तमाम में खासकर इल्म फिकाव में कोई उसके मद्दे मुकाबिल नहीं था उनके जाने से ये इल्म फिकाव का जो सरमाया है वो अहल सुन्नत से गुम हो गया मुलाना आले मुस्तफा साथ सिर्फ सीमान चल के नहीं पूरे बिहार के मेरे काई मुकाम थे वो चले गए और मैं तनहारा गया अब इस बुड़ापे की आलम में जब के मेरा आलम ये है के एक पाउं कबर के नीचे है एक पाउं कबर के ओपर है जितना सिद्मा मुझे हुआ है सिर्फ इसलिए नहीं के वो मेरे शागिर्ट थे बरके इसलिए भी के उनके इंतिकाल से खुशुसाँ फिक्र हन्फी का वो अज़ीम सरमाया पूरे अहल सुनत ने बिहार के अहल पूरे अहल सुनत ने बलक्त आगे बढ़के कहिए तो मुलक के अहल सुनत ने खो दिया आज उनके जाने का जितना मातम करे अहल सुनत वो सब कम है मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक अटाला उनकी मगफरत फर्माए उनको आला से आला जन्नत में मकाम अता फर्माए और उनकी कब्र को नूर सुरूर से भर दे उनकी कब्र को वसी फर्मा दे वसल्लाह ताला आला खेर खल्कही उनूर अर्शही मुहम्मद वालही वसहबही अज्माइन बेरहमतिका या अरहमर्राहिमीन वेक्प ला इल्हा इल्ला मुहम्मद रर्सूलु अल्हाई